यो, what's up guys, कैसे आपसे भी लोग, welcome back to another gameplay video, तो guys, आज हम लोग दुबार से केलने चाह रहे हैं, GDF 5, तो जैसा कि आपसे भी लोग को याद होगा, पूरे के पूरे शहर में हर जोगा हमारे wanted के poster लग गए, और हमें इधर से उधर छुपना पड़ रहा था, और at the end, हमें अप बिल्कुल भी सेफ नहीं है, में जाभी वो हॉस्पिडल में है, वहाँ पर काफी जदा सेक्योर्टी भी है, बट टेर्रिस्ट को पता चलता है, तो इसलिए ले लेस्टर ने बोला है कि उसको ना किसी ऐसी जगह पर हमें रखना पड़ेगा, मतलब मिलेटर को किसी ऐसी आस्पिलल से उठाएंगे मिलेटर को और जो लेस्टर ने में जगह बता ही है, वहाँ पर उस मिलेटर को अपने मिलेटर को छोड़ेंगे, और जब वो ठीक हो जाएगा, उसके बाद हमें टेर्रिस्ट की बैंड बजाने वाले हैं, क्योंकि आर दिखो भी जो टेर्रिस्ट हैं उनने पुरी मिलेटरी बेस पे अपजा कर दका है वो जब तक पूरा लोसेंडो सेफ नहीं है तो भी उनको सब को खतम करके हैं आस बखाना पड़ेगा हैं उनको में रहा गया हैं अब पता नहीं आखिर असली में बोस्त में आपस बिग मापे लाग हाई है चलो गयार क इसी का फोन आया कि जिमी की जो कॉलेज फ्रेंड्स है उसको कॉलेज में बुरी तरह पीट रहे हैं पर अभी ना हमें कुछ भी करके जल्दी से जल्दी कॉलेज पोच नहीं पुर जिमी को पता ना बच्छा आना होका पता निसके कौन से कॉलेज फ्रेंड से बहुत बुरी करते हैं और अभी काम करते हैं मैं अकेले स्कूल के इंदर चलता हूं और देखता हूं कि आखिरकार जिमी को कूल से बच्चे परेशान कर रहे हैं बहुत बुरी तरह पीट रहे हैं बाकी लेफ्ट साइप में भी बिल्डिंग है जहां तक मुझे लगता है कि जिमी जिस क्ला बहुत ज्यादा ही वड़ी है सारे के सारे वंदे मिलगे में या भी पीटने के लिए आ चुके हैं उधर जीमी को लिचा के भाई पटक पटक पीटर रुख जाते हैं अभी ना मैंने कम से कम 10 से 15 गुंडों को यहां पर मार के गिरा दिया है बाके जिमी यहां से भागने की परिष्र कोशिछ तो कर रहा है बट यह लोग यह उसे जाने महीं दे रहे दे अटAKभर डूर जबार टुमार यह यहां से पुबारा मत और हम निकाले अचलाने करणे बढ़ सब्लाट है यह तो भाग के जा चुका है मुझे भी फटाफट चलना होगा पर जार आ यहां से अब यह पिटने वाला एंट जा दूबारा उठेका निकर यहां इँग्याद बाकि यहां जी बाहरा वाला बाकि यहां जीमि की आगी को भाग के गया था यह पठा एक काम करते हैं मैं अग्डा को भी स्वाइब दूसरी कार लेकर हम यहां से निकलते हैं जीमी की आज तो आ मुझे यहां से पर कोई भी कहां पर गया वो पीछे ग्राउंड में तो नहीं चला गया वेट भागता हुआ यहीं पर आया था पर अभी जिमी गाया बुचुका है मुझे लेफ्ट से किसी की चिलानी के आवास आरे रुख जाओ पक्का भाई उन लोगों मुझे लग रहा है अभी तो बार के उन्डे हैं अभी तक किन बंदों से में लड़ा था को कॉलेज के सुटेंटे यह जो लोग है यह तो कोई ग्यांग लग यह बहुत बड़ी रुख जाओ अरे रुख जाओ भाई अरे रुख जाओ भाई बेस्बॉल बैट निकालना होगा अभी इन सब को एक ही बार में बहुत बुरा मारने वाला हूँ भाई यह बहुत डेंजरस कोलेज गांग है पर आकिरकार असा किया क्या है जिम्मी ने जो उसे मार रहे है भाई यह तो अपी वाला बंदा तो फुल एकदम चाकु लेकर आया है मुझे पैने से मारना होगा वरना यह बाद म से और आगती निकले यह से अमत मार दियो ठीक है ना वोद देर से देख रहा हूँ तो यहां पर एक बंदा हो रहा था वो भी चल गए चल भाई जिम्मी मेरे साब से रास्ता क्लियर अब यहां से निकलना चाहिए तो चलो गाई समीना फिलाल इन ट्रेसी यहां पर बड़ी लेकर यहां से सीधा हॉस्पिटली जा रहा था बड़ शायद से माइकल की अभी भी माइकल से बहुत जादा नाराज है क्यों कह रहे है कि घर पे ही ड्रॉप कर दो और कुछ नहीं चाहिए जितनी हेल्प करके उसके लिए तैक्यू सो मैंच मतलब शायद से अभी भी यह ल लेकर आज चुका हूं पता ही जगह जहां पर ही लोग आकर रहे है ते शायद से इसे रहे हैं अपनी फॉरारी वहीं पर मैंने बाहर खड़ी कर रखे है यार वैसे नहीं बस मुझे एक चीस पूछ नी ती जिमें से कि आकर कार उसने ऐसा क्या किया था जिस वज़ा से इतन बुरी तरह मार रहे थे और अभी ना मुझे जिमी का भी थोड़ा ध्यान अठना होगा कॉस हो सकता है वो लोग उसे दुबारा मारें और हो सकता है कि वो लोग मुझे भी ढूंके मारें क्योंकि उनके हाथ यसे जादा बंदों तो मैंने यह वाह पर पीठा था वह तो तो पुरा स्कूली खानी करवा देते वांगि वापिस सब्सक्राइब अपनी गाड़ी लेके वापिस ने जिमी के हाई स्कूल में पहुच चका और वेट एक सेकेंड भाई यह बुल्डोजर का निके चार भाई यह पक्का भी भी गुंडे यहाँ पर है और यह मेरी फ्राडी तोडने क लिए जाना है एक बिनेटै इसकी बैसके नंट तु बाहर निकल गाड़ी के एंटी इसको फड़ा हो गदुंडऽ इसको रोकना होगा मुझे चार बाहरी बुरी ल चक्रं डोलेगा थेशु सब गाड़ी पे पहली निकाल निकालेए पाला मショ 5 फटने उसके मेरे मतलब कि यार, वहां तक दुछ में ठीक थी यार, हल्की फुल्की गाड़ी पहली इनके चुकर में तूट गई है, और अभी ये special bulldoze और लेकर आये था अपनी गाड़ी तूटने के लिए, यार भी ना मुझे यहां से निकलना होगा, जल्दी से जल्दी बरना पता चला कर ओ अपड़ेगा, ये गाड़ी और भी एक्दम बढ़िया तरीके से चल रही है, फिलाल काफी सारे टेंट्स आ गए है, और मैं लेकर आगे हूं भी बैनी के गिराज पे, क्योंकि मैं नहीं चाहता अपना हूँ पूसान हो, ये थोड़ी बहुत गाड़ी बच्ची भी है चलन अपनी गाड़ी बस रिपेर करवानी है, पेंट तो हुए गाड़ी बट जो डेंट आया एक्टम खतरनाक वाले जहां से पुरी ठीक करवानी पड़ेगी, अभी मुझे यहां से जाने हैं तो फटा-फट से हम लोग इनमें से कोई गाड़ी उठाते हैं और जल्दी से भी म सारे वेपन्स तक पहुचने के लिए, क्योंकि अगर वो वेपन्स एक बार ही डगण वास के गाड़्स तक पहुच गहना, फिर हमारे पास आना बहुत जादा ही मुश्किल है, उस सुबह के टाइम तो सारे रोड भी खाले बड़े हैं, फिलाल के लिए यहीं पर खड़े पड़ेगा, वैसे अची बात हुए कि हाईवे हाईवे से हम लोग निकल जाएंगे सीधा अपने शोरूम के लिए, और यह वाला जो कि दूसरे गेट में क्या ओइल नहीं डाला गया, यह क्यों नहीं काम कर रहा, मुझे अपने ट्रेक बहुत जादा दिक्कत आएगी, और सांटास के जो हाईवे हैं, वो काफी जादा चोड़े चोड़े है, फिलाल यह वाली गली बहुत जादा पतली है, बट हाँ, बहुत जादा पतला ही है, चलो कोई नहीं, फिलाल जल्दी से हम लोग न अपने ट्रक को यहां से बाहर निकालते हैं, और वो जो आप तो भाई बाई मेरे को निकालने दिने तो भाई वरना ट्रें ठुक जाएगी, घलो भाई बाई अराम से, अभी बड़ी घंदी तरह टुकता उस ट्रक पाले के चक्कर में, मन तो करने अपने ट्रक से उतुर जा के उसके में पहले बजा कराऊं यार इसको ट्राइव करना इतना जादा मुश्किल है ना, उपड़ से यह जो बंदिया भाई, सीरियसली ले ही ने रहे हैं, मेरे को ओवर्टेक करने में लगे हैं, भी एकाथ में ठुक जाएगी ना, तो उनसे जादा नुकसान मेरा हो जाएगा, क्योंकि इस ट्रेलर के अंदर भाई, तीन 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 न मुझा है वो भी प्यार से तो काफी ज़्यादा बढ़िया रहेगा, लेट्स को बाई, देखने में बहुत ज़्यादा बढ़िया है, मतलब बढ़ा है, बढ़ा है बट इसके कंट्रोल्स ना काफी ज़्यादा सही है, इसली कहीं पर भी एडजस्ट होकर यह मुड़ जाता बढ़ा बट से इसे भगाते हैं, हट जो भाई, अगर अभी कोई आयाना मैं ठोक डालूगा, सही बता रहा हूँ, इसको ड्राइब करने में तो मचा आ रहा है, बट थोड़ा बहुत ध्यान रख की चलाना बढ़ेगा, ओके गाइस, फाइनली वो फ्लाइवर आ चुका है ह इसका मुझे बढ़ सो से इंतजार था, अब हम लोग अपने ट्रक को यहां पर भगा सकते हैं, 200 किलोमेटर पर आर के स्पीड से बट नहीं आरे, जादा हो गया, इतने से भगा होगा ना और बाया चांस ब्रेक मार नी पड़ गई, तो ब्रेक लगने नी वाली, सीधा अप से फंदरह वारी एक्सिरेंट होते होते बचा है, मेरा नी सामने वाले बंदो का, क्योंकि आप लोग हैं पर देख पा रहे हो, बड़ी-बड़ी स्ट्रक के अगे इतनी चाहता छोटी सी लग रहे हैं, मैं क्या बता हूँ, फिलाल अभी ना बीच रास से मुझे लेस्टर क लोग में बटने वाला है, बहुत सही हो जाएगा, हम लोग उने शोरूम के बिल्डर को भी सारी पेमेंट कर देंगे, और नई गाड़ियां भी लेकर आजएगे, अपना बिजनस ऐसी तो आगे बड़ेगा, फिलाल किस रक को यहां तक लाना ना सची में बहुत जादा मु और वैसे भी यह बेचनी नहीं है, यह शोरूम में हम लोग शोरूम के लिए लगाने वाले आगे, काफी बड़े है लुक आजएगे वाई अपने शोरूम की, फिलाल बैनी का रहा है कि पिछले एक हफते से कोई भी कस्तोमर ही नहीं आया वाई इतने बड़े शोरूम में, चला कोई नहीं देखते हैं, अभी हमेना कॉफी जादा बंदे रखने पड़ेंगे, जो कि बंदों के घर से गाड़ियां लेकर आएंगे, उनको रिपेर करने के लिए, तब ही तो हमने इतने सारे टोर ट्रक्स खरीदे थे, फिलाल अभी जल्दी से जलकर हम लोग बैनी से है, क्योंकि अपने पास कोई जादा गाड़ियां है नहीं, जो 3-4 सूपरकार्स आई थी, वो भी बिग गई है, और लास्ट एक वीक से तो यार कोई भी बंदा शुरूर में आया नहीं है, ना ही गाड़ी खरीदने, ना ही रिपेर करवाने, और साथ ही भाई लामार भी द आप लोग यहाँ पर देखो, इस गाड़ी की ग्राउंड क्लीरेंस इतनी जादा कम है ना, कि पूरे टाइम जमील में बस खिसरती ही रहती है, फिलाल अभी थोड़ा सा बड़िया रोड आचुका है, और अभी कोई मुसीवत की बात नहीं है, क्योंकि हमें कोई ट्रक पर इस गाड़ी से मुझे लोस आंटास पहुचने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, क्योंकि इसमें जो ड्रिफ्ट लगती है, वो बहुत जादा खतरनाक है, फिलाल चलो, सारे रस्ते खाली है, जल्दी से गाड़ी बगाते है, तो ओके गाइस, लेट्स को, अभी फि हम से, चलो, कोई नहीं, फिलाला भी जल्दी से जलते है, पैसा भी तो लेना है, बहुत जादा कैश हो गया, बतलब, गोल्ड इतना सारा हमने वहां से चुरा था, कम से कम 4-5 बैग, बट उससे भी जादा जो किमती चीज थी, वो थी, सारे डाइमंड, भाई, पूरा एक जितना पैसा दे रहे हैं, उसको लेकर निकलते हैं, वाई सीधा, बिल्टर के पास उसको पेमेंट करनी है, अपने नहीं वाले शोरूम की, ताकि वो फटा फट चे कम्लीट हो जाए, उसको बात लिवर्टी जाकर न सारी नहीं नहीं गाड़ियां लाकर उस शोरूम में पर पाक करते हैं, और फटा फट चलते हैं सीधा, फाक्टरी के अंदर लेस्टर से बात करने के लिए, और देखते हैं भाई, कितना पैसा आकिरकार आज हमें लेस्टर के तुरूम मिलने वाला है, तो यह अपने लेस्टर भाई साब का ओफिस और मेरे साब से वो ओके तो ओके गाइस, अभी न मेरी फिला लेस्टर से बात हो चुकी है, और गाइस, एक हमें बहुत तगडिक गुड नियूज में लिया है, मतलब कि यह बैड नियूस थी, वट हम लोग इसको गुड नियूस में कनवर्ट करने वाले हैं, जो नया वाला मिलेटरी कानल है आप इस बात को लेकर 100% sure नहीं है, क्योंकि हमने उसे देखा नहीं है, और साथ ही, लेस्टर ने लास्ट नाइट उन सभी लोग की call recording सुन ली, जो नियू मिलेटरी कानल है, उसका पूरा प्लैन है हम चारो लोग को अरेस्ट करने का, वो जो हमने लास्ट हाइस्ट करी थी ना, लॉम बैंक में gold, diamond और cash की, उसके बारे में उसे पता चल गया है, और इसलिए guys हम लोग वो सारे proofs मिटा रहे हैं, ताकि उन्हें हमारे बारे में कुछ भी पता ना चल पाए, तो इसलिए guys लेस्टर ने हमें यहाँ पर बुलाया है, यह जो आप देख पा रहे हुँ ना, इसने जो newspaper लगाया है, इससे इस पूरी factory में आग लगाने वाला है, एक बारी पहले भी हमने इस factory में आग लगाया थी, जो हमने jewelry हैस्ट करे थी, बट दुबारा से इसमें आग लगानी पड़ रहे है, और अब हम लोग दुबारा यहाँ पर कभी नहीं आएंगे, पूरी अगर सची में बहुत बुरी तरह फासाद है, बट अभी सब कुछ ओके है, हमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली, तो चलो guys, अभी ना फिलाल इस पूरी factory के first floor पर हमने petrol डाल दिया है, और अभी मैं इस petrol को डालता डालता सीधा नीची तक आ चुका हूँ, अब बस मुझे इ सारे proof मिट जाएंगे, फिलाल लेस्टर से एक बारी पहले बात कर ले तो हम मिटाने हैं नहीं, तो okay guys, अभी ना फिलाल लेस्टर कह रहा है कि बहुत जादा बड़ी problem हो गई है, हम लोग new military gunner को हलके में समझ रहे थे, भाई साब उसने एक ऐसी चकाट ढूंड निका लिया पहुच गया है, और कहरा है कि मुझे इसका password बताओ, वरना उस bunker को blast कर देगा उसके gate को, और अंदर जाकर देखेगा क्या है, मतलब क्या उसको 100% हमारे उपर शक है, मतलब शक नहीं, उसे पक्का पता है कि हमने ये चोरी खरी है, बट अब वो प्रूफ भट हो रहा है, फि क्यार सची में बहुत ज्यादा गलत सीन हो गया है, अभी फड़ावट से ना, guys हमें वहाँ पर पहुचना पड़ेगा, क्योंकि अगर उस military pass कि यहां पर कितने पत्थर है बाई इस गली में, अपनी गाड़ी ही निकल भी नहीं पारी, तो हाँ guys वहाँ पर अगर वहाँ पर हम लोग अपनी लंबोग नी टैर्सों लेकर निकल लेते हैं, सीधा फ्रैंक्लीन के घर के लिए, बाकि यार लेस्टर भी ना, अपने लिए कोई ना, कोई फोर्स का जुगाड कर रहा है, क्योंकि यार सीधी सी बात है, military channel के लिए में वो bunker खोलना पड़ेगा, जिसके पाए, उतना वो सारा पैसा ना, उससे चुपा के रखना है, बाट ऐसा हो नी पाएगा, मुझे नहीं मालूग वो bunker कैसा में, उसमें कभी गया ने, तो इसलिए लेस्टर कहा रहा है, कि तुम लोग बस वहाँ पर पोचो, वो पूरी force लेकर वहाँ पर पोच रहा है, जैसे के बाएद हमारा city में रुकना impossible है, में यहां से निकलना ही पड़ेगा, पूरी military अपने ओपर charge हो जाएगी पहले किदरा, और यह पहले वाली military नहीं है भाई, यह उसनी जादा dangerous है, आपने देखा होगा last time इनोंने हमें कैसे फसाया था, हम लोग cars के delivery लेने कहे थे, और इन बढ़िया यूटन लगता है, वर इस टाइम पर भाई बिल्कुल भी मोच मस्ती नहीं करनी क्योंकि हम लोग बहुत ज्यादा बड़ी problem में है, अच्छी बात हो यह है कि घर पर है, इसकी गाड़ी भी बाहर खड़े भी है, फटाफट से भाई भी मुझे अंदर चलना होग बढ़ी दूसरी जगा जाने का फायदा नहीं है, वहां के प्रूफ मिटाने के लिए, क्योंकि military channel एक ऐसी जगा पर पहुच चुका है, जहां पर सबसे पहले पहुचना सबसे ज़्यादा जरूरी है, फिलाल मुझे Franklin कहां पर बोल लो भाई, सब बाहर बैठ कर यह क्या कर मैं इसको फोन मिला रहा हूँ, फोन भी नहीं उठा रहा, चलो कोई नहीं फिलाल अभी जल्दी से बताते हैं, तो ओकी गाइस, अबीना मेरी फिलाल Franklin से बात हो चुकी है, और मैंने इसको पूरा को पूरा सीन बता दिया है, कि लास्ट ताम जो हमने लोम बैंक से चोरी करी उसके बारे में नहीं वाले Military Canal को पता चल चुका है, और ये बात सुनने के बाद, Franklin की भी हालात बहुत चादा कराब हो गई है, क्योंकि CDC बात है, उस Military Canal के पास बहुत तगड़ी फोर्स है, टेरिस से भी उसकी बात चाहिता है, और सबसे तीसीरी चीज, Big Mafia का भाई भी चाहि हमारे साथ होने वाला है, बट मुझे ना ये नहीं समचा रहा कि आखिर कार उसको पता कैसे चला उस वंकर के बारे में, मतलब कि उसके बारे में तो हमें खुद नहीं बताया था, Lester ने कभी, Lester को ही पता था, हम लोग सूच रहे था, लेस्टर बहुत तेजा, उसने कि थ्रू कॉंटाक करना है, क्योंकि हो सकता है, वो जो मिलिटरी कानल है, उसने हमारे सारे डिवाइस है कर रहे हो, और वो बैट कर हमारी cold recording सुन रहा हो, तो हमें उनके जाल में नहीं फसने है, हम लोग ओल लड़ी उनके trap में काफी जादा फस सुके हैं, और इस तरीके से जाएंगे ना, तो एक टाइम ऐसा आएगा, हमें वो अरेस्ट कर लेगा, या फिर हमारा एंकाउंटर ही कर डालेगा, इसलिए हम लोग वोकी डोकी से एक दूसरे से बात करेंगे, ताकि वो हमारी cold recording सुनना पाए, नहीं उने ट्राक कर पाए, फिलाल भी जल्दी से हम यहां से नीचे लेकर चलते हैं, यह एक बड़िया SCV है, तो मैं ऐसे चाहूं तो डारेक्ट भी नीचे उतार सकता हूं, बड़िया रिस्क नहीं लेना, तो यहां पर काफी ज़दा बड़िया जगा है, गाड़ी नीचे जाएगी तो कमी चांस है एक्सिडेंट होने गए, तो फड़ावट से अपनी गाड़ी को यहीं से लेकर चलते हैं, और यहीं एक रास्त है उस बंकर तक जाने का, जो कि मुझे लेस्टर ने बताया है, फिलाल फड़ावट से अपनी गाड़ी को सीधा बगाते हैं, आगे वाले गट से मुझे राइट लेना है, और मुझे प पूरी उमीद थी क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता भाई यह बिना security के यहाँ पर आ जाए वो भी हम से मिलने चलो कोई नहीं फिलाला भी जल्दी से हम लोग अपनी गाड़ी से बाहर निकलते हैं इस ताइम पर हमें बहुत जादा खत्रा है बट दिक्कत की बात कोई नहीं है वैप बट से दलते हैं भाई यह है न्यू मिलेटरी करनल इसके साथ है सारी security तो ओकी काईस अभी ना मेरी फिलाल इस मिलेटरी करनल से बात हो गई है और गाईस यह कहरा है कि मेरा जादा नाइम मत कराब करो और पड़ावट से इस बंकर को खोल के दिखाओ कि आकिरकार इसके अं जल्दी से हम लोग चल लेता है वापस इसको बताने के लिए कि बंकर है नोग हो चुका है इतने सारे भाई road wheelers लेकर रहा है अंदर चेक करवाने के लिए चलो गाईस अभीना फिलाल मैंने military का इनल को बोल दिया है यह जो बंकर का केट है मैंने खोल दिया है आप लोग अं चलते हैं अंदर और देखते हैं भाई अभी क्या सीन है मेरे को सची में भाई बहुत कलत फिलिंग आ रही है कि वह जो डॉक्स वह लोग सुनके पता कर सकते हैं तो की गाईस अभीना फिलाल गी लोग तो अपना अंदर जा चुके हैं फड़ावट से हम लोग भी अंदर च पूरी फोर्स हमारे आत में आ जाती इंपोसिबल उसके अंदर बहुत दिमाग है उसने फ्रैंक्लिन को बहरी रोक रहा है और पूरी फोर्स अंदर भेज दी ताकि हम लोग यहां पर इनका कुछ बिगाड़ भी नहीं पाए पिलाल यह पूरा पूरा बेस चेक कर रहे हैं वैसे लेस्टर ने काफी चाहता तकड़ा बनवा रहा है यह बंकर अंदर से तो मतलब रहने लाग जोगा है बैट वगरा सब टेले हैं हमारे इसाब से यह मतलब इन फूचर यूस करने के लिए था बट अब पहले पुलिस वाले को पता चल गया है और यह डॉग मेरे को का जा रहा आखिरकार पैसा लेस्टर ने रखा कहां पर है यह बिचारे डॉक्स भी सारे धर-धर धूड़ने में लगे वे हैं मुझे नहीं बता यहां कोई पैसा नहीं है मैं आज से निकल लेता हूं पता लगा यह स्वैट सोलजर मेरे उपर भड़क जाए कि बाई जल्दी कुछ भी नहीं है चलो कोई नहीं फिलाल जल्दी से हम लोग भी यहां से बाहर निकलते हैं और उसको चलकर बता देते कि हमारे पैस कोई गोल्ड वॉन्ड नहीं है वो चोरी किसी और नहीं करी थी क्योंकि यह भी 100% शूर नहीं है सीधी सी बात है वहां के सारे CCTV लेस्टने हैक करके साइट कर देते तो किसी में कहीं पर भी हमारी footage नहीं आई है तो कि guys finally इस military काइनल ने हम लोग को यहां से जाने का permission दे दिया है बड़े यह कह रहा है कि तुम लोग को कभी भी call करके बुलाया जा सकता है इसलिए पड़ावट से पहुत जाना जहां पर भी सकते में इस लिबर्टी फ्रेंच इवेरा कहीं पर भी नहीं चाह सकते भाई हम लोग इस चैर को छोड़ गए बट कोई नहीं फिलाल मुझे लगता है नहीं कि भाई यह military कनल हमें छोड़ने वाला है यह कुछ जादा ही dangerous है इसका भाई मूत और जवाब इसको देना पड़ लेस्टर क्या ही कहना चाहा रहा है बाई उस नहीं कहता सब कुछ वहीं पर पड़गा तुम जाकर सिचुएशन हेलर करो वो पूरी फोर्स वर्स भिजवार है इनसे भिड़ने के लिए पट ऐसी तो कोई प्रोब्लम हुई नहीं कुछ मिला ही नहीं उचके अंदर कुछ हो तो वो बंदा ही क्या को लेगा जो चुरा कर ले जाएगा मेंस हैकर हो सकता तो चुरा लेगा बाकि बहुत मुच्किल योगा उस बंकर को खोलना तो कि कई सबीना फिलाल में अपनी गाड़ी लेकर पहुचने वाला हूं सीधा लेस्टर की घर पर और इस ताइम या मैं बह बढ़ा फट से चलते हैं और देखते हैं आपकर कोल कैशो डायमंड है कहां पर अभी लेस्टर यह जिसको सीज के बारे में बढ़ा बढ़ा जूब हो सब कुछ एकदम बढ़िया से होगा हम लोग बच कर सेफ लिया पर आ चुके हैं बट मैं यह नहीं कह सकता कि हम लोग अ सीरियसली यहां पर बैठा हुआ है भाई इसको लग रहा था कि हम लोग वहां से जिंदा वाफिस नहीं आपाएंगे बट हम लोग अने विलेटर करने के लिए पर कुछ शॉट शॉट्स बनाने चला गया बाई फ्रैंक्लिन को फूल एकदम पार्टी चले इन तीन लोग की क्या फिला दिया वही फ्रैंक्लिन को तो कि अभी नहीं तीन लोग ने चोटी सी पाटी शाटी कर लिया और लेस्टर कहरा है कि वो जो सारा का सारा उसी बंकर के अंदर रखा हुए फिलाल यह कहरा फटावर से ना तुम बाहर चल के गाड़ी निकालो यह अभी दुबार से उस बंकर पर लेकर चल दिखाने के लिए कि इसने कहां पर उन सब चीजों को चुपा के रखा हुए था फिलाल इसकी BMW इसी से अम लोग जाने वाले हैं अपनी मस्त गाड़ी वहां पर भी खड़ी हुए जो कि फ्रैंक्लिन की है बट नहीं यह कार के अलग मज़े है चली से वहां पर कोई टनल वनल तो नहीं कोद रखी इसने बेस्मेंट में तो गाइस दिखो पहले मुझे लग रहा था कि लेस्टरू बहुत तेज है क्योंकि भाई इसने पहले ही मिलिटरी करनल की कॉल है करके यह पता कर लिया था कि वो लोग और इस नाइम पर प्रूफ से खट उसके बाद यह पता चला कि भाई या लेस्टर उससे ट्रिपल तेजा है क्योंकि उस बंकर के अंदर तो पैसा चुपाया था बट बंकर के अंदर भी उसने कोई सीक्रिट जगा बना रखे जहां पर उसने पैसा चुपाया था वाला आप लोग खुस सूचो वो पैसा वो यहां पर रुक्किया ही करते बाटा बट्च गाई सम लोग अपनी गाडी को नहीं से नीचे उतारते और यार मैं बातों को चक्कर में थोड़ा सा उल्टा लेकर आ गया हूं मुझे पीछे वाल फ्लाय वर से पहली नीचे उतार लेनी थी अपनी गाड़ी बट मैंने बिलक वाटरफोल आ रहा है, यहां से जंफ मारते हैं, ताकि हमें चोट वोट भी ना लगे, फटावट, ए, लेट्स को, भाई, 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 सीधा वाई, सीधा वाई, सीधा वाई भाई भी लेते हैं, फिलाल फटावट से हम लोग इस रिवार को पार करकर आ चुके हैं सीधा इस बंकर में, और यह दोनों भी अपना भगते वे आ रहा है, जल्दी करो यार, तो इतनी स्लो स्विम करने में क्या बताओं, तो चैलो काई सबीना फिलाल लेस्टर ने अपने साथ पीछे-पीछे अ फिलाल भी जल्दी से अंदर चल कर देखते हैं, कि अगर किदर लेस्टर ने वो डायमंड कैश और गोल्ड छुपा के रखा हुआ है, और यह बंकर इसने कॉप में लिया भाई मुझे कसम से कोई आइडिया नहीं है, भाई साब यह एक गेट था, उन लोगों ने भाई यह इसने अपना फोन निखाल दिया है, और यहाँ पर भाई यह देखो सारा का सारा गोल्ड और कैश रखा हुआ है, डायमंड का जो ब्रीफ केस है वो इसने भाई पता नहीं कहा पर सुपा रखा है, भाई साब वैसे मानना पड़ेगा लेस्टर को दस कदम आगे की सोच के च खतरनाक है, भाई साब इसने पहले ही अपने स्वैट सोल्जर को अंदर बैटने के लिए बोल रखा था, ताकि हम लोग जैसे यहाँ पर दुबा रहा है, यह लोग हमें मार डाले, फिलाज सामने की तरफ में एक स्वैट सुल्जर ओर है, इसको भी मैंने धेर कर दिया, मेरे पास स्नाइपर है ना, इसका मत्ता ही खूनना पड़ेगा भी स्नाइपर से, पूरे खतरनाक अर्मर वार उना पैन के बैठे वे हैं, चलो को ही फिलाल मैंने इसको डाउन कर दिया, बट मुझी खिये नहीं पत्ता भी नहीं चला भाई, हम लोग जस्त अंदर को से, इन पर कोई ना, कोई सीन होगा, तो फिलाल अभी यहां पर सारा मामला होके है, फटा फट फट गाईस अभी हम लोग को यहां से निकलना पड़ेगा भाई, बहुत गड़ बड़ हो गई है, तो ओकी गाईस, अभी ना फिलाल लेस्टर कह रहा है कि तुम फटा बट से फ्रैंक को उठा लिया है, अच्छे बात तो यह है कि भाई इसके अंदर अभी थोड़ी बहुत जान बची है, तो यार देखो मुझे ना कसम से मालूँ नहीं था कि कुछ ऐसा सीन हो जाएगा, वरना यार हम लोग यहां पर बाद में आते हैं, मतलब कि military वालों को हमारे उपर पू सच्छी में बहुत जदा कराब हो गया क्योंकि नाइफ पड़ा है, इसके गाल पे वो भी दोनों साइड, तो कसम से बहुत जदा ब्लड इसके आ रहा होगा, फिलाल वो गड़ी अपनी गाड़ी, इसको मैं यहीं छोड़ता हूँ और गाड़ी लेकर आता हूँ जल्दी से फटा-फट से पहले लाते हैं, फिर देखते हैं भी हमें आगे क्या करना चाहिए, वैसे तो भाई अभी लेस्टर इसके घर पे डॉक्टर भिजवारा है, हमें इसके घर पर छोड़ना है, भाग हमें कोई ज़्यादा टैंशन लेने वाली बात नहीं है, टैंशन बस इसी चीज़ किया है, अगर उस military channel को ये पता चल गया ना, कि यहाँ पर उस smart soldier मारे जा चुकी है, तो CDC बाता उसे हमारे पर पूरा शक हो जाया है, और अगर उनमें से कोई भी smart soldier जिंदा हो जाता है ना, तो उन्हें उस secret room के बारे में भी मालूम पढ़ जाएगा, फिलाल अपन पानी में तो जादा दिक्कत हो जाएगी, फिलाल यहाँ से तो river पार नहीं होगी, आगे वहाँ पर थोड़ा सा कम deep water होगा मेरे साफ से, आगे लेकर चलते है गाड़ी, वही से river पार करवाएंगे, वैसे गाड़ी यार खसम से काफी ज़्यादा बढ़िया है, वरना और को पूटी जाए, फिलाल यहाँ से अपनी गाड़ी हम लोगने जल्दी से पार कराते है, प्लीज हो जब पूरी गाड़ी डूप गई है, बट सही है कि जादा नीचे तक नहीं गई, भाई अभीना मैंने बहुत कोशिश कर लिया है, बट यह जो गाड़ी है बाहर आने का नह इंदर डालते हैं जल्दी से, तो यहार देखो अभीना फिलाल गाड़ी का पीछे वाला गेट तो मैंने ओपन कर दिया है, फटावट से फ्रैंक्लिन को भी उठा के लेकर चलते हैं, सीधा गाड़ी के अंदर रखने के लिए, तो ओकी गाड़ी मैंने फ्रैंक्लिन को कोपा है, फिलाल के रस्ते इतनी जादा हजीव हैंना सामने कोई भी पेड़ा कर बिढ़गा, तो गाड़ी आगे से चकना चूरू जाएगी, फिलाल हम लोग इजली वहां से भाहर आ चुके हैं, भी यह बीच हमें पार करना है, और उसके बाद अपनी गाड़ी को लेकर ल सब्सक्राइब करने के चकर में, फिलाल फ्रैंक्लिन की तो हाला ठीक है, यह बिल्कुल ठीक है, चलो जादा थेज ने टूकी और फटावट से निकलना पुड़ेगा, गाड़ी वैसे ठुकी तो बहुत तेजा, बट अंदर वाले कोई चोटनी आई, तो ओकी गाईस, अगर पहुचने वालों सिधा फ्रैंक्लिन के घर पर, और आप लोग आपर देख यू पारो भाई, मैं कितनी ज़्यादा तेज इस गाड़ी को भगा रहा हूँ, और डॉक भी आपर खड़ा हुआ है, फटनवट से गाड़ी को साइड में खोलके लगाते हैं, और इसके साथ साथ जा रहा है चलो कोई नहीं, यह ठीक कर देगा जहां तक मुझे इससे उमीद है, क्योंकि लेस्टर को कोई भी दिक्कत होती है, वो हमेशा इसी डॉक्टर को बलाता है, फटा फट से हम भी लोग घर के अंदल चलते हैं, वैसे यार मुझे सुभे से भाई कॉलम में आखे पूछते हैं क्या सीन है, तो ओकी गाइस, अभी ना मेरी फिलाल अंडर्वाटर माफिया से बात हो चुकी है, और गाइस वो कह रहा है कि बिग माफिया का भाई लो सैंटोस रहने आ चुका है, वो भी एक बहुत बड़े मैंशन में और बहुत चाहदा हाई सीक्योरेटी के साथ, अब दिक्कत की बात यह नहीं है, क्योंकि ऐसा तो आगे चलकर हो नहीं था, मैं 100% शियोर था, नहीं वाले मिलिटरी गर्नल ने आते ही उसको छुड़वा दिया था उस सब्मरीन से, बड़ दिक्कत की बात यह है, कि वो आज अभी के अभी हमें मिलन से बात कर लूँ, बट अपने पास अभी कोई ऑप्शन भी नहीं है, अंडरोटर माफिया भी उसके घर पर ही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तुम मिलने के लिए आ सकते हो, बट भाई यह हो सकता है, इन दोनों की चालो, बट अंडरोटर माफिया हमें कभी नहीं धोका देगा, फिलाल, एक तो कुछ कर भी नहीं सकते हैं, वो लॉस सैंटोस में ही है, उसको हमारे घर के बारे भी बता है, चलो कोई नहीं फिलाल अभी डोक्टर तो फ्रैंक्लिन का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, मुझे यहार अभी जाना ही पड़ेगा, बट जाने से पहले नहीं मैं काम करता हूँ गाइस, फ्रैंक्लिन के आर्मर वगएरा और कुछ कपड़े वगएरा चेंज कर लेता हूँ, ताकि बड़िया सी इन्रा, स्टिटेशन खराब होगी, तब भी हम लोग कुछ ना कुछ जुगाण कर लेंगे, ट्रैवर को भी कॉल कर देता हूँ, हमारी से जैकेट मैंने पहन लिया है, और इसी के अंदर मैंने आर्मर भी पहन लिया है, ताकि हमें कोई ज्यादा दिक्कत भी ना है, फटावट से गाई सब भी हम लोग चलते हैं, सीधा बिग माफिय के भाई के नए लोस सांटोस वाले घर पर, मैंने इस टाइम पर हो जाएगा, भाई ऐसा नहीं हो सकता, भी फटावट से जलकर देखता है, मैं 100% शूर नहीं हो, मैं अपनी लंबोग नी टैर्जो ले जाऊंगा, भाई कुछ पता नहीं है, महां से जिंदा वापिस आएंगे भी आफिर नहीं, मतलब इस ताहीं पर सच्छी में इतना ज्य माफिय के भाई के निव लॉसांटोस वाले मैंशन पर, फिलाल मैंने ट्रावर, ओके ही तो वो यहां पर पहुँच चुक है, मैं वहीं बोलने जा रहा था कि वो पहुच आया पर नहीं, चलो के ब्रो तू बस ध्यान रखी होकर कोई भी घड़ बढ़ोती है, तो अंदर आ अपनी गाड़ी की लाइट सोन करके नहीं दिखा रहे तो वैसे, हेलो मुझे अंदर जाना है भाई, मिलने के लिए गेट तो कोलो कोई, तो अच्छा लो गाइस, अभी ना फिलाल इन लोगों ने अंदर से परमिशन लेने के लिए में गाड़ी अंदर ले जाने के लिए कर दिया है, फिलाल गेट लेकिन किसी ने नहीं खोला बट कोई दिक्कत की बात नहीं हम लोग अपनी लांबॉग ने टर्जों को ऐसे इंदर ले आते हैं, अच्छी बात तो एक इस गाड़ी पर कोई भी स्क्राच नहीं आया, और मैं एक चीज़ को लेकर ना बहुत ज्या यारी कार, बट मेर को ये बिल्कुल ही समझा रहा कि जो गाड़स है, ये किसके हैं, मतलब बिग माफिय के बाई के पास जो गाड़स है, वो ऐसे नहीं रीखते थे, फिलाल गेर है अपना अंडर वाटर माफिया इस से बात कर लेते हैं, तो कि गाईस, अभी मेरी फिलाल अ में अचुके हैं यह सची में कितना जादा बड़ा है और कियो क्यों पहले बढ़िया थे उनके पास कंस भी कॉफी टगडी थी वैसे इस से ऐसे फर्ख नी पढ़ता में निशाने से फर्ख पढ़ता इनके पास भी M416 है फिलाल कसम से भाई बहुत जादा बड़ा मैंशन है इसके अंदर अगर किसी रूम वूम के अंदर बंद कर दे बंदा तो आपको भटकी जाए कि बाहर कहां से निकलना है और वैसे एक ये वाला गर एक प्ले बोई मैंशन ये दोनों घरिया लॉसांटोस के सब जादा डर लग रहा है और भाई ये मुझे देखकर पूरे में क्लैप के बजा कर दिखा रहा है सबको ये पास आ चुका है तो कि गाईस अबीना फिलाल बिग माफिय के भाई ने पास आकर भाई अपने से गले मिल ले हैं मैं यार खाली पिलीस से इतना जादा डर रहा था बड़ यार सच्ची में यहाँ पर तो मामला कुछ और ही है ये काफी जादा उद्दास है तो ओकी गाईस अबीना फिलाल ये कह रहा है कि हम लोग ना दूसरे रूम में चलते याराम से बैठ कर बात करने के लिए और यार सच्ची में इतनी जादा बुरी हालत में बिग मा माफिया नहीं में बोला था इसलिए मैं यहां पर आया हूं फिलाल अभीना भाई इसने बहुत जादा ड्रेंक कर रहे हैं पता नहीं किस चीज़ को लेकर राजी कौई सीरेस बात है मुझे बात हो चुकी है और यार सची में हमारी लाइफ से ज्यादा प्रॉब्लम तो इस यह सब कुछ डगण बॉस का प्लान था मतलब यार बिग माफिय के भाई को भी अभी ही समझा रहा है जब यह उस सब्मरीन के अंदर बंद था उस तो तीन महीने के अंदर ही उसने इसका सारा बिजनस में पांच छे बिलियन डॉलर्स इसका सारा पैसा इसकी सिक्यूरिटी इसकी नोर्थ यांक्टन वाली प्रोपर्टी सब कुछ उसने अपने नाम कर लिया है उसने सबसे पहले हमें मिलिटरी करनल से भसवाया उसके बाद मिलिटरी करनल और हमें मिलवा कर बिग माफिय के भाई को भसवा दिया अंदर और बाई मतलब जो भी कुछ वाई सारा पहले पता होती तो लोग इसे सब्मरीन में ही नहीं बंद करवाते बट अभी आर अपने पास कोई भी ऑप्शन नहीं है यह कहा रहा है कि मुझे कुछ भी करके उस डगगन बॉस को खतम करवाना है वरना वो मुझे मार देगा मतलब कि वह चाहता ना डगगन बॉस तो इससे अगले दिन ही सब्मरीन से बाहर निकलवा सकता था क्योंकि उसके पास बहुत तकड़े-तकड़े हैकर्स हैं मतलब वो सारी फोर्स बिग माफे के भाई की थी पर डगगन बॉस ने अभी उसे अपना कर लिया है और जान मुझ कि उसने उसको मींस बिग माफे के भाई को सब मरीन से बाहर निकलवा कर छोड़ दिया मुझे आर सची में इसके लिए बहुत जादा बुरा लग रहा है इसने मुझे काम दिया है जो कि मुझे कली कल में करना है फिलाल अभीस ने कहाँ कि तुम आज मेरे घर में रुक जाओ तो फटड़ यार मुझे बाई इस पर बहु आदा ही देर के लिए सो गया था एक बार इना पहले टाइम चेक कर लेते हैं कितना हो रहा है वैसे आप लोग भी सोच रहे होगे कि आखिरकार बिग माफिय ने मुझे ऐसा कौन सा काम करने के लिए बोला है जिसको लेकर यार मैं इतना ज्यादा टैंशन में हूं फिलाल कायो पैरिको अब मुझे दुबारा से इसलिए जाना है क्योंकि जो डगगन बोस है उसको अगर मालूम पढ़ गया कि जो बिग माफिया का भाई सॉब्मरीन से निकल कर आ चुका है और वो इस मेंशन में छुपके रह रहा है तो सीधी सी बात है डगगन बोस अपनी पूर से बहुत जाए उसके पास सारे टैरर्स्त है big mafia की security इस टाइम पर उसके पास है और तीसरी उसकी security उसके पास है चोता बाई उसका दिमाग बहुत जादा तेज है तो सीधी सी बाद है उससे बचना बहुत मुचल है इसलिए गाइस बिग माफिय का भाई ने हमें जो चीज मंगवाई है कायो पैरिकों से, अगर वो चीज हम लोग लेहाते हैं, तो तो भाई बिग माफिय का भाई को मारना इंपॉसिबल हो जाएगा, और वो चीज है गाइस एक एर डिफेंस, जो कि दूसरी कंट्री से आ वो लोग आने की सोचेंगे भी नी, क्योंकि वो एक ऐसी मशीन है ना, तो पोच है हेलिकोप्टर हो चाहे कुछ भी हो, दो सेकेंड में उसको उडाडा लेगी, उसकी बुलेड स्पीड कुछ ऐसी है, फिलाल अभी जल्दी से ने हम लोग इस प्लेन के इंदर बैठते हैं, बिग माफिय के भाई का ही प्लेन है, मतलब खुश सोचेंगे पहले उसके पास कितनी जादा तकड़े तकड़े जट हुआ करते थे, और अब बिचारे कैसा गरीब हो सा प्लेन चलाना पड़ रहा है, फिलाल ये प्लेन हम लोग इसका लेकर निकलने वाले हैं, सीधा कायो हिंडे टेच कर चुक है भाई, लेस्गो, वहाँ पर अकेली जाने का डिसिशन मैंने इसली लिया है, क्योंकि आड़ देखो, वह जो कहा मैंना चुप-चाप इसली हो जाए, तो ही ज्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ पर जो बंदा रहता है, जिसके हाँ पर हम ओल्लेड एक बारी चोरी कर चुके है, वह बहुत जादा डेंजरस है, मेरे साब से तो इसने सिक्योरटी भी महाँ पर बढ़ा दी होगी, तो ओकी गाइस, लेट्स को, फाइनली हम लोग अपने प्लेन को लेकर, पूरे के पूरे चार गंटे बाद पहुचने वाले हैं सीधा कायो प पड़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं एक भी गलत चगहा पर लैंड कर गया ना, तो भाई मैं सीधी सी बाद बतारो, यहां पर जो बंदे रहते हैं वो थोड़े से टैररिस ताइप है, मतलब अलगी किसम के बंदे हैं, उन्हें वो देखते हैं, सिधा ठोक देते हैं, मौसम भी इतना ज़्यादा अजीब हो रख है, मैं क्या बताऊं, ओ भाई, जो मैं नहीं चाहता था, वही हुआ, काफी ज़्यादा खराब लेंडिंग होई है अपनी, बट कोई नी, गन्स वगार अपने पास हैं, वो जो वेरा उस ताना, गाइस, चाना से हमें वो ग्लास मैं को दीरे दीरे आगे बढ़ना है, मुझे भाई कसम से इतर डर्व हो जाता लग रहा है, वैसे अच्छी बात तो यह है कि सुभे का टाइम है, बिग माफिय के भाई ने मुझे यह बताया था, कि यह लोग ना रात के टाइम पर पूरी सीक्योरेटी करते हैं, वो सुभे के बीच से होते, मुझे कोई गाड़ी वाड़ी नहीं लेने, और ना उस चक्कर में फसुगा तो गंदा ही जाऊंगा, तो ओके गाईस, अभी ना फिलाल बेंड जाड़ियों में छुपता छुपता है साइलेंड के काफी जादा अंदर आ चुगा हूं, वैसे गाईस मैं लोग को एक चीज तो बताना ही भूल गया, कि यहां पर ना टोटल तीन टेर्मिनल्स है, जहां पर दूसरी कंट्रे से समान आता है, तो यानि की टोटल तीन जगह है, जहां पर उस एर डिफेंस, उस डेथ मशीन के होने के चांसे हैं, तो मुझे तीन अलग-अलग जगह प है कसम से, यहां की जो सिक्योरेटी है बहुत जादा डेंजरस है, यह हलिकॉप्टर अंदर जा रहा होगा अराम से और उन्हेंने सीधा फोर डाला उसको, फिलाला भी मुझे यहां पर जितने भी सिक्योरेटी गार्ड है, उस सभी को डाउन करना पड़ेगा, मैं अपनी स् सिफ इतनी ही सिक्योरेटी हो, और एक सेकिंड भाई, मैं उसको डाउन करके पूरा ओपन में की जा रहा हूँ, नीचे की तरफ में गाइस काफी सारे बंदी कड़े में है, मुझे इनसे भी नी पटना पड़ेगा, यहां पर एक बंदी का जया सिधा सामने की तरफ में है, बहुत गंदा शॉट मारा है, मैंने इस स्नाइपर से वो भी सप्रेस्ट, और यहां के कुछ बंदे को कुछ भी मालूम नहीं पड़ा, एक बंदा यहां पर चुप-चाप से खड़ा हुआ है, बाई ब्रो, ओ, दूसरी वाले बंदी को मालूम पड़ गया, मुझे ढूंड फटाफट से इनके भी शोट बजा के मैं इनको डाउन करता हूँ, मारा एक को था, बट बीचे वाले के भी बुलिट जाके लग चुकी है, और उसकी बोड़ी यहां पर गिर गई, और सीधा जाने वाला है, नीचे खाई में, लो भाई, पानी के अंदर चला गया, साथ के स साथ इसका अंतिम संसकार भी हो चुक है, सामने की तरफ में एक और बंदा है, यह इसके हाथ में कोई मैप है, बाई बाई ब्रो, निकलो यहां से, बहुत ही गंदा मार रहा हूँ मैं अपनी सनाइपर से इन सबको, तो ओकी गाई साबीना फिलाल मुझे यहां पर और बंद की भी अवास भोच गई है, यह लोग यहां पर आकर भाई खड़े हो गई है, एक बंदा तो बनायक बुलेट्स निकाल कर भाई देख रहा कर यह सब सीन करा किसने, मैं इस बंदे को ना बाई डाउन कर देता हूँ, वरना गड़बड कर देंगे यह लोग, एक सेकिन, ओ भ इसने फायर कर रहा है, इसने फायर कर रहा है, इसने फायर कर रहा है, बाकी सब को पता चल सकता है, कि यहां पर कोई ना कोई बाहर का बंदा आया है, वैसे ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि सुभे का टाइम है, तो मेरे साब से मैक्सिमम बंदे सो रहे होंगे, फिलाल यहां आरू है कि ग obst Uber नी रहा है टूनों बंदली डॉब्लों राउन रहा हिसे कोई नहीं बथा पड़िट एक ढ़ Eig comments और कि घ्र लो बहुं लुक्त campaign और कोई काम यहां पर और स्णाइप का शूट जब पर पढ़ता है ना तो आप लोग यहां पर देखे पारें कैसी सी हालत हो जाती है बंदेगी फिलाल अब भी रास्ता पूरा क्लियर है यह वाला जो टर्मिनल है ना मैं इसे पूरा चेक कर सकता हूं तो चुछ इसी टाइप के तीन टर्मिनल है यहां पर अभी और भी सिक्योर यहां पर कोई बंदा खड़ा हुए और वह देख लेता ना भाई उपर से वह वास्तावर पर है जो स्नाइपर भजाता ना हम भी कुछ वैसी गिरते जरसे यह लोग गिरते फिलाल मुझे यहां पर तो कोई भी नजर नहीं आ रहा मुझे यहां से धीरी धीरे आगे बढ़ यहां पता नहीं कहां से भागता हुआ था अच्छी बात है कि इसके पास वैपन्स नहीं थे फिलाल यह जगा पता नहीं नहीं क्या ही बना रखी है फटफट गाईस हम लोगना यहां से धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं जाडियों में चुपके चलूंगा ज्यादा बेटर पर रखेंए हैं मुझे तो इनका कसम से यूस भी नहीं पता है इस टाइप के टूल्स ना टैरेरिस्ट के पास ही देखने को मिलते हैं जब मैं काफी टाइम पहले टैरिस्ट के बेस पर गया था तो सेम यही टूल्स वहां पर भी रखेंए थे पिलाला भी जल्दी हल्दी स से बाहर निकलते हैं मेरे साबसे यहां पर ना कोई भी बंदा नहीं है कन हाथ में रहनी चाहिए क्योंकि यहां पर कभी भी किसी भी टाइम गडबर हो सकती है कि वेरा उसके गेट बंद है यार मैं अंदर कैसे जाओंग यह वाला गेट यह भी पूरा बंद हो रखा बहुत इदर जाना बहुत मुश्किल है अगर गेट बंद है तो हो सकता है वो आइटम यहीं रखा हो तो ओकी अभी ना फिलाल मेरे साब से आगे का रस्ता एक्दम क्लियर है अभी ना हमें जल्दी से जल्दी से वेरा उसके अंदर गुसने का रास्ता ढूनना पड़ेगा क्योंक यह लोग खुद भी कभी से ना खोलते हों मुझे सची मैयार कोई आइडिया नहीं लग रहा है कि आखिरकार वो जो मशीन है वो कहां पर होगी क्योंकि बड़े बड़े चो वेराउस है वो सारे चारो तरफ से लौकर रखे है फिलाल इस तरफ में एक चोटा सा वेराउस है इसको भी मुझे डाउन करना पड़ेगा साही है कि किसी ने देखा ने भाई कोई तो चिल आया मेरे साब से बहुत जारा बड़ी कर बड़े चुकिए है एक बंदा यहां पर भाग कर आगया ओ भाई गोलिया चलने लग गई नहीं यार मैं कसम से यह चीज नहीं चाहता था भाई वहां पर जो बोडिकार्टे ना उनको मालूम पड़ चुका है सामने की तरफे भी एक बंदा वहां पर खड़ा हुआ है इसको मैंने डाउन कर दिया है भाई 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 वह सामने से तो कहीं से आया है एक बंदा इधर ओर था इन दोनों को भी मैंने डाउन कर डाला यार जो चीज़ में नहीं चाहता था वो हुग गई मैं उसको ढूंटे ढूंटे ऐसी जगह पर आचका हूँ जहां से मुझे निकलने का भी रस्ता नहीं बता चले यार कोई दिक्कत की बात नहीं अभी ना जिस रस्ते से मैं यहां पर आया हूँ ना अभी फटापट उसी रस्ते से मैं यहां से निकलने वाला हूँ फिलाल एक बंदा उधर ओर था उसको भी मैंने मार के डाउन कर दिया है बट मुझे अभी ना गाइस उम्मीद नहीं लग रही कि मैं यहां से निकल पाऊंगा क्योंकि यह जो लोग है ना बहुत जादा डेंजरस से है मुझे वाइट टाइम टाइम पूरा प्रॉपर कवर लेना पड़ेगा वरने आपर बहुत ज़्यादा बड़ी कर बलो सकती है सामने की तरफ में एक बंदा ओर है मुझे नजर नहीं आ रहा है यहां पर इतनी ज़्यादा जाड़ी है ना मैं क्या बता हूं उसने एक बुलेट मेरे और बजा दिया बाहर आ रहा है वह सीधा पहले सी गुलियां चला के रखता हूं एक आपको उसके पड़ी जाएगे लट्सको भी फिलाल मैंने से मार के डाउन करें नहीं उठ वापिस तेरी यसी की दसी वापिस मत उठियो किसी कीमत पर भाई साफ देरे देरे मुझे यहां से आगे निकलना पड़ेगा सामने की तरफ में एक बंदा और आ चुका है भाई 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 कहीं से तो वह मार रह मुझे आप भाई बजगा कसम से अगर उस टाइम मैं देखता नहीं ना उस से लेंडर मेरे उपर ही फट जाता भाई इस सब पेट वेट में तुन्हें ने गुलियां बजा दिया इसको थोड़ा सा ओर मैं मारता हूं भाई भाई मुझे अभी चुपना पड़ेगा सबसे यहीं कहीं पर तो गैस देखो अभी ना फिलाल मुझे यहां से बाहर निकलना है न तो इन सबसे बाहर निकलके न एक दम बढ़िया तरीके से सामना करना पड़ेगा वरना यार भाई यह लोग कसम से मुझे यहीं पर धेर कर डालेंगे पावरफुल तो बहुत जाद है एक सामने के दरफ में एक बंदा मुझे ओर दिखा है इसको भी मैंने डाउन कर दिया फटाफट से गाइस मैं यह वाली रिवर पार करके उसी साइट पर चलता हूं क्योंकि वाले जो वेराउस है यहां के पूरे लॉक को रखे हैं और मेरे साब से इसके इंदर भाई कुछ था सामने के दरफ में चलो कोई इनको मैं हलके में नहीं ले सकता इनका निशाना भाई कसम से बिल्कुल नहीं चूक रहा है हर बार जो सिदा चेस्ट पी आके इनकी बुलेट्स मेरे पड़ रही है विलाल धीरे यहां से आगे बढ़ते हैं सामने के तरफ मुझे एक बंदा और पना सराया नहीं नहीं उससे पंगा नहीं लेना भाई बट अभी मैंने उसकी तरफ में फायर कर दिया है ओ भाई एक है एक सकेंड अभी मैं फसी जाता बहुत गंदे वाला अपनी M24 बाहर निकाल लिया मैंने आओ बेटा चल तीरी भैंस की उठके दिखा रहा है वापिस स सब्सक्राइब कोशिश मत करियो ठीक है दुबारा से बतारो एक और है शोट खाले वर दुबारा से मत उठी हो सामने की तरफ में एक बंदा और दिखा था इसको भी मैंने डाउन कर डाला है इसको तो भाई डांस कर आ दिया मैंने पूरा ओके-ओके-गाइस अभीना मुझ नहीं यह सो टारिरिस्ट है और हैसी जगा पर चुपकर बैठे में मैं क्या बता हूं यहां पर इसके टैंक है ना भाई इनको भी ब्लास्ट करना पड़ेगा ताकि इसके पर ऊपर की तरफ में एक बंदा है तो ओकी गाइस अभीना फिलाल यहां पर मैंने तीन-चार बंद कर सकता उठते इथरे पढ़नियां बहुत गंदी वाली चलो इसको मैंने मार के डाउन कर दिया बट मुझे लगता निया यह मरा होगा अपर गया मरने के एक मिनट में करता हूं यहां पर सची में बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी दी और इधरे कंटेनर रखा हुआ है यह इसे वह भाई साब फाइनली गाइस हमें वह जो मशीन है वह मिल चुकी है इसी को में चुरा कर यहां से निकलना है इसको लोड कराना बहुत मुझकिल है इसको लोड कराने के लिए नहीं मुझे क्रेंट चाहिए होगी बट आर क्रेंट किसले हम लोग तो इसे उड़ा के ल चरूली इसे लेकर यहां से निकल सकते हैं अधर्वाइस मुझे बोट से जाना होगा चीज तू मुझे मिल गई है पर टेंशन की बात यहां से लेकर कैसे जाओंगा चले यार कोई दिक्कत की बात नी फिलाल मुझे जहां पर हैलिकॉप्टर दीखा दाना फटा पहले तो म बेटा तू भी निकल यहां से तो चलो काई सबीना फिलाल मैं सीधा घूम कर जाने वाला हूं उस हेलिकॉप्टर के पास जिसमें बैठ कर और उस कंटेनर को लिकर मैं यहां से निकलूंगा सामने की दरफ से फिर किसी ने मारा वो रहो बंदा भाई मुझे पता नहीं यहां और तावर के उपर से भी मुझे मार रहा है जहां था कर टावर के उपर बंदे देना मैंने उनको मार दिया था ऐसा हो नहीं सकता कि कोई और वहां पर बच्छाओ वैसे नहीं यार जो साइड होगा वो मुझे थोड़ी उस टाइम पर दिखा होगा चलो कोई नहीं फिलाल यहां पर अभी कसम से काफी जाता बंदे है फटा फट से मुझे इस हेलिकॉप्टर को उड़ाना पड़ेगा मुझे इसके अंदर वो मैगनेट है या फिन नहीं है बट अभी अगर होगा तो बहुत जाता पड़िया सीन है वरना तो यार मुझे नहीं मालू मैं उस कंटेन जिससे यह सारी आयरन वाली चीज़ों को अपनी तरफ अट्राक करेंगा उसको भी मैंने ओन कर दिया है काफी सारा धीर सारा आयरन भी इससे आकर चीपक सकता है फिलाल मुझे कंटेनर चीह है पुरभो दिखो कंटेनर कैसे इसके पास आ रहे है तो चलो गाइस अभी ना फ को हो जोता मुश्किल पढ़ गया था एक बार को तो मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई मैं यह से जिन्दा नहीं जा पाऊंगा तो ओकी काई सबीना फिलाल मैं इस हेलिकॉप्टर को इस कंटेनर के साथ लेकर पहुच चकौँ सीधा लोस एंटास वो भी एक्दम सेफली मु फिल्टरी कैनल घर पे तो नहीं पोच गया वाई क्योंकि उसने बोला था शहर चोड़ कर नहीं जाना और मैं बाहर भी गया मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा एक काम करता हूं काईस यह जो वैपन है ना यह मैं बिग माफिक भाई को बाद में दूँगा पहले मैं चलता अब यह जादा बढ़ा है नहीं जल्दी से लिए अपने घर के अंदर चलकर देखते हैं आखिर का सीन है पहले ही लोगों ने मुझे दबा के कॉल कर रहा हूं पूरा बिजी ता मैं इनका कॉल उठा है नहीं पॉल बैक कर रहा हूं इन में से कोई भी कॉन नहीं उठा रहा नहीं अमेंडा कॉल उठा रही है और फटा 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 गाइस घर के अंदर हम लोग चलकर देखते हैं आखिर का सीन है नहीं मुझे मेरी ब्लू वाली कार नजर आ रही है हेलो वाई सारी गाड़ियां कहां पर चली यार अपनी ओके गाई सबीना फिलाल मैं घर में आ चु कैसे मतलब घर में कोई नसानी नहीं आ रहा और अवास लगाने पर कोई बोल नहीं रहा यहां पर इन लोगों ने लेटर चोड़ा है शायद से मेरे लिए भाई मुझे लग रहा है इसकी जो फैमली है वो पूरी परिशान हो चुकि है इन सब चीजों से वो भाई भाई क्योंकि लास्ट टाइम ब्लाक ओप सोलजर भी घर पर आ गे थे और इनको मानम पड़ चुका है कि नाइकल बहुत गलत बंदय का भी भी मारा चा सकता है उस चकर में जिमी और ट्रेसी भी मारे चा सकते हैं बहुत ज्यादा गलत सीन हो गया भाई अभी हम लोग सूच रहते हैं कि सारी प्रॉबलम दूर हो चुकी है बिग माफिया के भाई से भी अपनी दोस्ती हो गई है तो किसी से भी अब हमें डरने की जरुरत नहीं है बटे यहार यहां पर तो एक बहुत ही बड़ी प्रॉब भाई हमेशा यह जूस बने रहता था वट आज भाई ग्लास खाली पड़ा है पता नहीं अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगी हो तो फटा फट से इस वीडियो को चाकर लाइक कर देना इस वीडियो पर मैं एम करता हूँ 1.2 मिलियन लाइक के लिए तो सभी लोग जा नहीं हुई है बट फिर भी आपको आज की वाली वीडियो कैसे लगी मुझे कोमेंट्स में जाकर जरूर बताना और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है फटा फट से यार जो सब्सक्राइब का बटन आ रहा है उसे दबा दो और मुझे इंस्टाग्र